अगर कोई पोस्टमातम इस तरह से घाटना की होती है तो वहाँ वीडियो गॉराफी नबनना क्या इस सारह कर रहा है इतना कुछ हो रहा है तो यह कियो निकल कि आी ऑई कही प्हसाषण इसमें इंडेगी करता होना है पता नहीं थी उनको जानकार ही नहीं थी कि आज मैं खुले आसमान तले हूँ आसमान में गने बादल है ये वो बादल जो बरसेंगे या नहीं बरसेंगे इसको लेकर लोग कयास लगा रहें लेकिन राविया केस को लेकर जो अपडेट है वो आपसे साजा करने आए क्योंकि लगातार इस बात को लेकर सवाल उठ रहा है कि आखीर राविया को अब तक इंसाप क्यों नहीं मिल रहा है सिविल डिफेंस का जो मामला है वो आम आदमी पार्टी के विधायक पर भी आरोप लग रहे हैं और अर्विन केजरिवाल इसमें सापतोर पर उन पर भी सवाल खड़े हो रिशी को लेकर आज आपने सही होगी राहूल से जानने की कोशिश करेंगे क्योंकि इस मुद्दे को बारी की से समझते हैं देखते आ रहे हैं और प्रोटेस्ट भी उन्हेंने कवर किया है राहूल मैं आपसे समझना चाहरा हूं सिविल डिफेंस का जो मामला है राबिया को लेकर अब तक क्यों इनसाफ नहीं मिल रहा है क्या कुछ नई जानकारी है जो अब तक का अपडेट सबसे पहले सभी दर्शों का बहुत बहुत धन्यवाद आभार प्रकट करता हूं राबिया केस में नए अपडेट्स जो निकल के अब सामने आ रहे हैं मेरी बात हुई कुछ वकीलों से हम कालंदिक उन्च की थाने में भी गए वहां पर भी हमने इजाजपरताल पूरी वि जो कडिया है वह खुलती हुई नजर आ रही है चाहे वो निजामुद्दिन जो अपने आपको अरोपी निजामुद्दिन अपने आपको बता रहे थे कि मैं राबिया का कथित तोर पर पर पती हूं जो अब तक सिद्ध नहीं हुआ उन्होंने कुछ एविडेंस भी दिया से भी मियुक्त chamado मैं जो राजू है उन्होंने बताया साफ तोर पर उन्होंने सीधी तोर पर उनुने घुस नहीं कि उनको खुद शाधी की पता नहीं०्दिन उनके भाई की शाधी से हो चुकी है तो yaha कहीं नज कही न देखनेने लिए बड़ा सवान लेकल का कि जब भा गर खुदी आद्म सम the र करकते हैं तो वहां एक छीस सामने निबाती है कि उनका जो बयान है वो यह कहते हैं कि मैंने ही अपनी वाइफ को मार आ है क्यू Ma princeis Day huma really कहते है कि उसके च़ेद्र पे उनको शक्ता सवाल उठा रहे है अप redemption समय पहले ही आप यह बताते हैं कि आपका शादी होती है राबिय से आप उसकी चडितर पर सवाल उठाते हैं मोटा सवाल यहां यह निकल के आता है कि जब इतना कुछ हो रहा था था राविंदर महरा पर आरोप लगा थे तमाम लोगों पर आरोप लग लगे तो यह चीज़ी पूरा चुपाने क्अ काम और मांन लिया जाए कि जो येखान का मामला है यजरिक फ। बिल्कुल जो यो राबयसीफी को सजा है जो यह पूरा वाक्य है जिस हम बार-बार इस चीज़ों को हम बताने का कोशिश करने रहे जो यह कहिना कहीं पूरा विवाद है यह कहीना कहीं एक बहुत बड़ी जो शाजिश्टी जो वहाँ पर धरले से चल रही थी उस चीज़ को निकल के सामने आती लेकिन उस बेटी को उस बहन को बरबरता पूर वक दमाने का काम क्या चपन जगा बुरुचली उसको गायल किया और फिर उसके हत्या कर दे गई तो ये एक बड़ा सवाल निकल का आया खुद उनके भाई से मेरी लंबी बात हुई उन्होंने ये भी बताय कि पंदर दिन पहले ही उनको खुद पता चला कि शादी होई है फिर वह अचानक जाकर सरेंडर करते हैं अचानक जिस थाने में उन्हों सरेंडर करना एक तो ये कहानी को उलजाता है राहुल मैं आपसे समझनी की कोशिश कर रहा हूँ आपकी परतिकिरिया जानना चाह रहा हूँ कि अगर कोई पोस्टमाटम इस तरह से घटना की होती है तो वहाँ वीडियोग्राफी बनता है इस घटना में वीडियोग्राफी न बनना क्या इसारा कर रहा है जैसे आपने बताया कि वीडियोग्राफी बिल्कुल माने ने जो कोट का आदेश तो यही है कि जब बुरुचली किसी चीज का रेप होता फिर हत्याकांड होता है तो वहाँ पर उस हत्या का पूरा जो पोस्माटम जब किया आता है तो वीडियोग्राफी बनके तयार होती है और बेटी को न्यायद लने अकाम नहीं हो रहा है कि जब हमारी वहां के परिवार है वहां पर दर्शन हो रहा था जब उनसे बात हुई तो वह कह रहे है कि उफिस से राविया को उठाया गया फिर उसके बाद दिल्ली में मारा गया फरीदाबाद में फेका गया ये क्या कुछ मामला है क्योंकि लोग जानना चारे हमारे जो दर्शक है वो भी जानना चारे कि राविया केस में उफिस से लेकर के उनको उठाया जाता है फिर मारा जात काने की पूरी शाजिस्त एक पूलिस्ट रिमा विवाद बता रही है कि यह सिमा विवाद का मामले को पूरे मामले को पूरे मुद्द्ध को भटकाने को चारे है आप खुद दे कहीजिए जो ऑन रिकॉर्ड ऑन डुटी पर जो मौजूद हैं वहाँ पर लोग वो इस चीज को मौन बने आकान कर रहे वो इसलिए मौन है कि उन्हें सब चीजों को पता था राभिया को कुछ ऐसी जानकारी कुछ एवी एविडेंस मिल गए थे जो पूरे डिपार्टमेंट का परदाफाश कर दी परन्तु उन्होंने इ बड़े सवाल निकल गया दें बिलकुल सही कह रहा है बहुत शुक्रिया हमसे बात करने के लिए तो आप ने सुना यह हमारे सायोगी राहुल जो इस घटना के बारे में बता रहे थे जो उन्होंने देखा जो समझा उनके वकील से बातचीत हुई पडिवार वालों से बात ही होती है इस पर रहेगी हमारी पैनी नजर अपने सायोगी राहुल के साथ नेशनल इंडिया न्यूज के लिए सद्दाम करीमी कि यह रिपोर्ट यह अगर आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक करें कमेंट करें शेयर करें और हां हमारे चानल को सब्सक्राइब करना ना बुले ताकि देश विदेश के जुड़ी खबरें आप मिर्श्ट न करें क्योंकि करोना काल में दो गस दूरी मास्क है जरूरी नमस्कार